Hello students, good morning बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और बेटा आज हम कर रहे हैं हमारी फिफ्थ क्लास की इंग्लिश का fourteenth lesson hot air balloons, यानी कि गर्म हवा के गुब्बारे। देखो पिक्चर देखते हैं, यहाँ पे क्या क्या पिक्चर बनी हुई। देखो ये पिक्चर्स तुमने कभी देखी है पहले? हाँ, अच्छा, ये क्या है? स्कीइंग। स्कीइंग होता है ये बर्फ, यहाँ पे पहाड़ियों पे बर्फ है और बर्फ से ये आगे फिसलना होता है। और ये है ट्रैकिंग, यहाँ पहाड़ों पर जहाँ बर्फीला क्षेत्र है, ऊबड़ खाबड़ है, उस पे, उस पे ऊपर चढ़ने को ये ट्रैकिंग बोलते हैं। आगे बेटा हैंड ग्लाइडिंग, यानी हैंग ग्लाइडिंग ये लटक के ऊपर उड़ना होता है, इसमें ये ऊपर उड़ते हैं। आगे है स्काई डाइविंग, और इसको कहते हैं रॉक क्लाइंबिंग, पहाड़ियों पे चढ़ना, सीधी नुकीली पहाड़ियां हैं। और ये रिवर राफ्टिंग की नदी में राफ्टिंग करना, तैरना। कह रहा है what do you see in these pictures, in pictures में क्या देख रहे हो, ये तो तुमने बता दिया। Can you name each of these activities, in activities का हमने नाम भी बता दिया है। Have you ever seen anyone doing any of these activities, क्या तुमने ये एक्टिविटी करते हुए किसी को देखा है? और if yes तो वेयर, कहाँ देखा है? तो बेटा इनको ज्यादातर को तो हमने टीवी में ही देखा है। और ये जो रिवर राफ्टिंग है ये तो हम कहीं भी घूमने जाते हैं वहां भी कर लेते हैं, थोड़ी दूर का तो ठीक है, ये तो फिर भी कर भी लेते हैं। और ये पिक्चर्स जो भी हैं ये सारी हमने टीवी पे तो लगभग देखी हैं, और जिसने नहीं देखी है वो देख सकता है, डिस्कवरी चैनल पे आती रहती हैं ये बारी बारी। अब बेटा पढ़ लेते हैं अपना lesson. Deepak and his uncle are having a discussion about adventure sports. Adventure sports के बारे में दीपक और उसके अंकल बातें कर रहे हैं। तो अंकल क्या कह रहे, वेयर are you, तुम कहाँ हो Deepak? I have been looking for you, मैं तुम्हें ढूंढ रहा हूँ। Deepak, I was playing football, मैं खेल रहा था। Uncle, you know I am a sportsman, जैसे कि तुम जानते हो कि मैं स्पोर्ट्समैन हूँ इसलिए मैं खेल रहा था। Uncle, oh sportsman, have you ever heard of adventure sport? कर अच्छा स्पोर्ट्समैन है तू, तो क्या तुमने कभी साहसिक एडवेंचर स्पोर्ट्स के साहसिक खेलों के बारे में हर्ड सुना है? दीपक, नो, नहीं।
What are adventure sports uncle? Uncle adventure sports क्या होते हैं? अंकल कहते हैं trekking, rock climbing, river rafting और ऑल एडवेंचर स्पोर्ट्स। तो अंकल कह रहे हैं ट्रैकिंग, रॉक क्लाइंबिंग, चट्टानों पे चढ़ना और रिवर राफ्टिंग, नदी की में जो राफ्टिंग होती है, नाव चलाना होता है नाव पे बैठ के, तो उनको हम एडवेंचर स्पोर्ट्स कहते हैं। Deepak, uncle why are they called adventure sports? तो वो पूछ रहा है कि अंकल ये एडवेंचर स्पोर्ट्स क्यों कहलाते हैं? अंकल बताता है that's because that are hard, dangerous and exciting activity, क्योंकि वो हार्ड कठिन, डेंजरस खतरनाक, एक्साइटिंग और उत्तेजना से भरी हुई, यानी कि उत्तेजक होती हैं, रोमांचक होती हैं, इसलिए उनको हम एडवेंचर स्पोर्ट्स कहते हैं। खतरनाक होती हैं वो। दीपक, ओ यस, अच्छा। That's day on TV I saw a man climbing a very steep rock using ropes. अच्छा, तो उस दिन मैंने टीवी पे एक आदमी को बिल्कुल सीधी खड़ी स्टीप रॉक, सीधी खड़ी चट्टान पर चढ़ते हुए रस्सी के सहारे, रोप्स का मतलब रस्सी के सहारे चढ़ते हुए देखा था। I thought he would fall down any moment and die, और मैं सोच रहा था कि किसी भी क्षण गिर जाएगा और मर जाएगा, यानी कि स्पोर्ट्स में ऐसे करते मुझे लगा था कि वो गिरने वाला है। अंकल, अंकल कह रहे यस that can happen, और अंकल कह रहे कि हाँ ऐसा हो जाता है। But people do a lot of training before climbing like that, परंतु लोग उस तरह की जो ट्रैकिंग होती है या रॉक क्लाइंबिंग होती है वो एडवेंचर करने से पहले बहुत अधिक ट्रेनिंग करते हैं। ट्रेनिंग मीन्स प्रशिक्षण लेते हैं। अंकल, अब दीपक कह रहा है uncle last week I saw another very exciting things on TV. तो अब वो बता रहा है कि अंकल पिछले सप्ताह मैंने दूसरी और एक्साइटिंग रोमांचक टीवी पे एक्टिविटी देखी थी। क्या देखी थी? A man was seen flying like a huge bird among the mountains, कि एक आदमी को मैंने पहाड़ों के बीच बड़े से पक्षी की तरह उड़ता देखा था। अब अंकल क्या रहा है? दैट्स हैंड ग्लाइडिंग, यह हैंड ग्लाइडिंग है। A hang gliding is a very small aircraft. Hang gliding एक छोटा सा एयरक्राफ्ट होता है विदाउट एन इंजन, इंजन के बिना का एक मतलब जहाज होता है, विमान सा होता है। I it has a wing, Made of cloth or some other material over a frame. और यह उसके एक पंख होता है जो कि किसी फ्रेम के ऊपर कपड़े से या किसी दूसरे मटेरियल से बना हुआ होता है। The person flying hangs under this frame. और आदमी जो कि उड़ रहा है वो इस फ्रेम के अंडर, इसके नीचे लटका हुआ होता है, इस पे लटक के और फिर वो उड़ता है। Deepak, it must be wonderful flying like bird. कह रहा है कि बर्ड्स की तरह, पक्षियों की तरह उड़ना बहुत ही विचित्र होगा। अंकल, ऑफ कोर्स, बिल्कुल। अंकल कह रहे हैं हाँ बिल्कुल होता है। There are another very exciting aero sports called ballooning. और दूसरा एक और भी एक्साइटिंग रोमांचक एरो स्पोर्ट्स होता है, हवा में जो किया जाता है वो खेल होता है और उसको कहते हैं बैलूनिंग। दीपक, बैलूनिंग? दीपक पूछ रहा क्या बैलूनिंग, ये क्या नाम हुआ? What do you mean, आपका मतलब क्या है? Do grow up people flying balloon? Grown up people, क्या बड़े लोग भी बैलून उड़ाते हैं? बैलूनिंग का मतलब उसने सोचा कि बड़े लोग भी गुब्बारे भाई उड़ा रहे हैं। Uncle, no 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 that not, यह यह नहीं है। They do not fly balloons, way balloons नहीं उड़ाते। They fly in huge balloons, वो बड़े बैलून में उड़ते हैं, फिल्ड विद हॉट एयर, और जो कि गर्म हवा से भरे हुए होते हैं। Deepak, I can't believe it. और दीपक कह रहे हैं मैं इस पे विश्वास ही नहीं करता। How big is the balloon? Big कितना बड़ा बैलून होगा भाई, एक आदमी उस पर लटक के उड़ेगा तो कितना बड़ा बैलून होगा। Uncle, a balloon is huge, बहुत बड़ा, ऑफन थर्टी फीट वाइड, लगभग ये प्राय तीस फीट चौड़ा होता है। And made of special cotton cloth और सिल्क, और स्पेशल कॉटन या सिल्क के कपड़े से बना हुआ ये बैलून होता है। Deepak, how do people fly in balloons? लोग बैलून्स में कैसे उड़ते हैं? फ्लाई मीन्स उड़ना। Uncle, it's filled with a light gas और हॉट एयर। अंकल कह रहे हैं कि यह हल्की गैस या गर्म हवा से भरा हुआ होता है, which makes it rise up in the air, जो कि उसे हवा में उड़, उड़ाता है। A basket attach to it, एक टोकरी उससे अटैच होती है। It means to carry people along, कि लोग उस पर बैठ के उड़ सकता है, ऐसी एक टोकरी उसके जुड़ी हुई होती है। Deepak, that must be very exciting, ओ हो ये तो बहुत ही उत्तेजक होगा। डू यू रोमांचक होगा। Do that must be very exciting, बहुत ही रोमांचक होगा। Do you know who was the first person to send a balloon in the air? क्या तुम जानते हो कि पहले आदमी कौन थे जिसने कि हवा में बैलून उड़ाया था? क्या जानते हो?
यस सर्टेनली, हाँ अवश्य ही। The first man to send a balloon up in the air were two brothers name Joseph and Antoine Montgolfier. तो इसमें कह रहा है कि हाँ अवश्य ही कि सबसे पहले जिन्होंने बैलून एयर, एयर बैलून भेजा था हवा में ऊपर, वो दो भाई थे जिनका नाम जोसेफ और एंटनी मोंटगोल्फियर था। They lived in France, वो फ्रांस के रहने वाले थे। It was in June 1783, यह 1783 की जून में हुआ था, यानी पहली बार जून 1783 में बैलून छोड़ा गया था, जिसमें कि गैस या गर्म हवा भर के ऊपर छोड़ा गया था। Deepak, did no one go up in the that balloon, क्या उस बैलून में कोई नहीं गया? अंकल, नो, नन, कोई नहीं गया। The first living being to be sent up in a balloon were a sheep, a rooster and a duck in the basket attached to the balloon. कहता है कि सबसे पहले जो भी लिविंग बीइंग्स यानी कि जीवित प्राणी जिनको गुब्बारे में भेजा गया था, उनमें से एक शिप यानी कि भेड़, एक मुर्गा और एक बतख थी। इन द बास्केट, जो कि उस बैलून के साथ बास्केट अटैच हो रही थी, उसमें ये जीव पठाए थे। The first man to go up in a balloon was a French man named Francois de Rozier in October 1783। और पहला इंसान जो कि बैलून में बैठ के गया था वो एक फ्रांसीसी आदमी था जिसका नाम था फ्रैंकाइस द रोजियर, जो कि अक्टूबर 1783 में भेजा गया था। सबसे पहले बैलून कब गया था? जून 1783 में। उसके बाद मैन कब गए? अक्टूबर 1783 में। The balloon was connected to the ground by a long gay ropes to keep it from floating away. और जब उसको भेजा गया था तो क्या था कि उस बैलून को एक बहुत बड़ी रस्सी से बांधा गया था, जोड़ा गया था, जिससे कि बैलून कहीं भी हवा में उड़ता हुआ दूर ना चला जाए। Deepak, why was the balloon connected to the ground? और बैलून को जमीन से क्यों बांधा गया था, जमीन से क्यों जोड़ा गया था? Because Rozier was not very sure how high the balloon would go. कि क्योंकि रोजियर को यह पक्का नहीं पता था कि बैलून कहाँ तक ऊपर जाएगा, एंड और how safely it would come down, और कितनी ही सुरक्षित वह वापिस आएगा, ये उसको कोई आइडिया नहीं था।
Some balloons have gone more than 28 miles up. कुछ बैलून तो 28 मील्स, 28 मील से भी ऊपर तक चले जाते हैं। Record for a man balloon is 21.5 miles और one lakh thirteen thousand five hundred feet की एक आदमी को बिठा के जो बैलून सबसे ऊपर गया था वो 21.5 मील या 1,13,500 फीट ऊंचा गया था। Deepak, can a balloon go up so high? क्या एक बैलून, क्या एक गुब्बारा इतनी ऊंचा जा सकता है? सो हाई मतलब इतनी ऊंचे तक। Uncle, yes, the height to which a balloon can climb depends on how light it is. तो इसमें अंकल कहते हैं कि किसी भी बैलून की ऊंचाई की वो कहाँ तक जाएगा ये निर्भर करती है कि वो कितना हल्का है। जितना हल्का होगा उतना ऊपर जाएगा। The balloon filled with hydrogen will climb the highest because hydrogen is the lightest gas. कहता है कि वो बैलून जो कि हाइड्रोजन गैस से भरे जाते हैं वो सबसे ऊंचे जाते हैं क्योंकि हाइड्रोजन गैस लाइटेस्ट यानी कि सबसे हल्की, लाइट मीन्स हल्की, लाइटेस्ट सबसे हल्की। हाइड्रोजन इज डेंजरस, परंतु हाइड्रोजन गैस खतरनाक होती है क्योंकि यह आग को जल्दी पकड़ती है, इजीली आसानी से पकड़ लेती है। The other gas that has been used is helium. दूसरी गैस जो इसमें गुब्बारों में भर के, ए, उड़ाया जाते हैं, जो उस गुब्बारों में भरने में यूज की जाती है वो होती है helium. Which is heavier than hydrogen, वो जो हाइड्रोजन से थोड़ी भारी होती है, but does not catch fire, परंतु वो आग नहीं पकड़ती। And is therefore more safe, इसलिए यह ज्यादा सुरक्षित है। तो ज्यादातर हीलियम भरा जाता है। Deepak, why do people still use balloon when they can go up in aeroplanes? कहता है दीपक कि लोग अभी भी बैलून क्यों, गुब्बारे क्यों यूज कर रहे हैं जबकि अब तो एरोप्लेन से जा सकते हैं। कैन गो अप, ऊपर एरोप्लेन से जा सकते हैं। अंकल, अंकल कहते हैं that's because travelling in a balloon is always very exciting and great fun. परंतु अंकल कहते हैं क्योंकि गुब्बारों की यात्रा करना हमेशा ही एक्साइटिंग मतलब उत्तेजना प्रकट करने वाला, रोमांचक और बहुत ही आनंददायी होती है। Balloon races are held in many countries of the world. और संसार में बहुत से देशों में बैलून की रेस की जाती है, गुब्बारा दौड़ की जाती है। Deepak, Are balloon races held in our country too? तो इसमें दीपक पूछ रहा है क्या टू मीन्स हमारे देश में भी, भी टू मीन्स होता है भी। तो दीपक यहाँ पे पूछ रहा है क्या हमारे देश में भी बैलून रेस होती है? अंकल ओह यस, अरे हाँ। In Delhi a balloon race, race is held every year. तो दिल्ली में हर साल बैलून रेस, गुब्बारों की दौड़ की जाती है। On the day of the race one can see a large number of huge and colourful balloons. वो कह रहा है कि इस दिन, जिस दिन रेस होती है उस दिन आकाश में लोग देख सकते हैं बहुत बड़े बड़े, ह्यूज बड़े और कलरफुल नंबर ऑफ, मतलब बहुत सारे बैलून्स देख सकते हैं जो कि बड़े होते हैं और कलरफुल होते हैं। Floating in the air above the houses and tall building with people standing at the basket on or gondolas as they can called looking, uh, down upon us. और लोग ऊंची ऊंची बिल्डिंगों से उनको देखते हैं क्योंकि बैलून जो उड़ते हैं वो घरों के ऊपर से उड़ते हुए दिखाई देते हैं और लोग बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स के ऊपर खड़े होकर, अ, देख सकते हैं जो जिनमें की टोकरियों या गंडोलों जो कि उनका नाम दिया हुआ होता है, लोग उनको देखते हैं। लोग अपने भवनों पे ऊपर चढ़ जाते हैं, कई कई मंजिल होती है ना शहरों में, दिल्ली में तो, और ऊपर चढ़ जाते हैं और देखते हैं कि लोग कैसे इसमें बैलून रेस में हिस्सा ले रहे हैं। देखो यहाँ पे ये बैलून रेस हो रही है बेटा, ठीक है। Deepak, that's great, I love to go up in the balloon. ये बहुत अच्छा है और मैं भी बैलून की रेस करूंगा। अंकल यू मस्ट, हाँ तुम बिल्कुल कर सकते हो, तुम करना। You will certainly enjoy doing it, और तुम जरूर ही, अवश्य ही, सर्टेनली मतलब अवश्य ही तुम्हें इसमें आनंद आएगा, तुम्हें बैलून रेस में बड़ा मजा आएगा। दीपक ओह यस, अरे हाँ, थैंक यू अंकल। और वो कह रहा है कि हाँ अंकल आप मेरी रेस करवाना, मुझे बड़ा आनंद आएगा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो बेटा ये हमारा लेसन कंप्लीट हुआ। इसमें हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा है हमने? एडवेंचर जो भी स्पोर्ट्स है उनके बारे में पढ़ा है और ज्यादा हमने पढ़ा इनके बारे में, hot air balloons के बारे में। तो उनमें क्या कौन कौन सी गैस भरी जाती है, कैसे उड़ते हैं, ये इसमें बताया है। अब बेटा हम कर लेते हैं इनके वर्ड मीनिंग। एडवेंचर साहसिक, एक्साइटिंग रोमांचक, ट्रेनिंग प्रशिक्षण, ह्यूज विशाल, बड़ा, बहुत बड़ा, मटेरियल सामान यानी कि पदार्थ, अटैच्ड कनेक्टेड, रूस्टर कॉक यानी कि मुर्गा, और गेरोप एक विशेष प्रकार की रस्सी, मैंड मैन मतलब संचालित, मनुष्य के द्वारा चलाई गई, एंड सर्टेनली निश्चित रूप से, अवश्य ही। ये हो गए हमारे वर्ड मीनिंग। और बेटा इनके अलावा कोई और वर्ड मीनिंग जो तुम्हें नहीं आया हो लेसन में, उसको अंडरलाइन कर लेना और फिर कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं उसका तुम्हें मीनिंग लिख दूंगी। अब आगे हम कर लेते हैं अपनी कॉम्प्रिहेंशन। और कॉम्प्रिहेंशन में बेटा हमारे पास है ट्रू और फॉल्स के स्टेटमेंट्स के सामने जो ट्रू है वहां पे ट्रू लिख देंगे और जो फॉल्स है वहां पे हमें फॉल्स लिख देंगे। Adventure sports are not dangerous, ये कह रहा है कि एडवेंचर स्पोर्ट्स, साहसिक जो स्पोर्ट्स है, खेल है, वो खतरनाक नहीं होते, डेंजरस नहीं होते भाई, होते हैं। तो ये फॉल्स स्टेटमेंट है, हमने एफ लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। A special training is needed for adventure sports, adventure sports के लिए एक स्पेशल प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है, बिल्कुल होती है, ये ट्रू स्टेटमेंट है। Balloons are filled with hot air और ए लाइट गैस, कह रहे कि बैलून गर्म हवा या हल्की गैस से भरे जाते हैं, ये स्टेटमेंट भी सही है, यहाँ पे टी लिख दिया। We do not have a balloon race in our country, हमारे देश में बैलून रेस नहीं होती। नहीं होती क्या? होती है, बताया है हमारे लेसन में कि हर साल दिल्ली में ये रेस होती है, तो ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, फॉल्स है, इसलिए हमने एफ लिख दिया। Baskets are also called gondolas, कह रहे बास्केट को गोंडोलाज भी कहा जाता है, कहा जाता है, बिल्कुल कहा जाता है, हमारे लेसन में आया है, तो ये ट्रू है, इसलिए टी लिख दिया। Ballooning is not an aero sports, ballooning एक एरो स्पोर्ट्स नहीं है, हवा में किया जाने वाला खेल नहीं है। नहीं है क्या? है, हवा में ही तो उड़ते हैं बैलून, इसलिए ये स्टेटमेंट हमारी फॉल्स है, ठीक है बेटा। अब हम कर लेते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। और पहला क्वेश्चन बेटा हमारे पास है, व्हाट आर एडवेंचर स्पोर्ट्स, साहसी खेल क्या हैं? Why are they called so, उनको ऐसा क्यों कहा जाता है? क्यों?
Trekking, rock climbing and river rafting are adventure sports. They are called adventure sports because these are hard, dangerous and exciting. इसलिए उनको हम एडवेंचर स्पोर्ट्स कहते हैं। अगला क्वेश्चन है बेटा, What makes the balloon go up in the air? कि किससे, किसके द्वारा बैलून ऊपर जाता है? लाइट और hot gas makes the balloon go up in the air. कि हल्की और गर्म हवा जो होती है वो उसको ऊपर लेके जाती है बैलून को। अगला क्वेश्चन बेटा हमारे पास है, Who was the first man to go up in the balloon? कौन था? फ्रांसिस डी रॉजियर। ये पह-, सबसे पहले बैलून में बैठ के गए थे। Can we fill the balloon with hydrogen gas? क्या हम हाइड्रोजन गैस से बैलून को भर सकते हैं? यस। वाई, क्यों भर सकते हैं और वाई नॉट, क्यों नहीं, अपने रीजन तुम्हें देना है। तो we can fill the balloon with hydrogen gas. हम हाइड्रोजन गैस से बैलून को भर सकते हैं क्योंकि इट इज लाइटेस्ट गैस, हल्की गैस होती है, and the balloon filled with the gas will go higher up in the air. और जितना उसको हाइड्रोजन गैस से भरेंगे तो बैलून हमारा ज़्यादा ऊपर जाएगा। तो बेटा ये थे हमारे क्वेश्चन आंसर और इस वीडियो को हम अपनी को यहीं समाप्त करते हैं। अगला लेसन का आगे का जो पार्ट है वो हम पढ़ेंगे अपनी अगली वीडियो में, ठीक है। Thank you.